अगला कमेंट है कि सर मैं बोलते विक्षमा चाता हूँ लेकिन पता नहीं क्यों आपकी घनी डाड़ी मूचों से मुझे चीजे कठिन लग रही जबकि आपकी जिन वीडियो में नॉर्मल डाड़ी मूच है वो आसान सी लग रही है सर क्या आप अपनी डाड़ी मूचों को थोड़ा हलका करा कर आप वीडियो बना सकते हैं अरे मेरी डाड़ी मूच से भी किसी को समझने में दिक्कत हो सकती है पता नहीं तुम्हारे लिए क्या क्या करना पड़ेगा एक मिनट रुगो आपने तो डाड़ी मूच की बात की थी मैंने तो सिर्टक के उड़ा दिये अब चिंता मत करो अगली वीडियो में आपको ये डाड़ी मूच भी देखने को नहीं मिलेगी सब सपाया मिलेगा बस अगली बार से बहाना मत मारिएगा कि सर आपके बाल हो की वज़े से हमें समझ भी नहीं आया पता नहीं ना जने क्या क्या गरना बढ़ेगा तुमारे लिए